हेलो फ्रेंड्स, गुड मॉर्निंग। ये वीडियो एक प्रूफ है कि कैसे IgE लेवल 1235.98 से घटकर 781.91 हो गया। होम्योपैथी की बेहतरीन दवा से IgE लेवल यानी जो एलर्जिक रिस्पांस है वो नॉर्मल हो जाता है और एलर्जी के जो एंटीबॉडी बन रही है उसको नॉर्मलाइज किया जा सकता है। ये रिपोर्ट है एम्प्लिकॉन डायग्नोस्टिक की, जो कि पटना में है और पेशेंट की उम्र 17 साल है और नाम डिस्क्लोज नहीं किया जा रहा है क्योंकि किसी भी पेशेंट की बीमारी को डिस्क्लोज करना मेडिकल एथिक्स में नहीं आता, तो इसमें नाम नहीं बताया जा रहा है। पेशेंट की उम्र 17 साल है और उसका IgE लेवल का जब टेस्ट हुआ 9/2/2021 को तो 1235.98 था। उसके बाद उसने मुझसे ट्रीटमेंट लिया और एक महीने के ट्रीटमेंट के बाद उसका IgE लेवल जब टेस्ट करवाया गया 2 अप्रैल 2021 को तो 781.91 हो गया। यानी ये जो घटा है स्तर, ये एक महीने की ट्रीटमेंट में 1235.98 से घटकर 781.91 हो गया। तो इस तरह से पेशेंट की एज चाहे जो हो, IgE लेवल चाहे जितना भी बढ़ा हो, कम तभी होगा जब बॉडी के अंदर जो एलर्जिक रिस्पांस चल रहे हैं उससे निजात मिलेगी। तो देखिए, IgE लेवल का बढ़ना कोई बीमारी नहीं है, बस ये इम्यूनिटी के इंडिकेशन को दर्शाता है कि बॉडी किसी एलर्जी के रिस्पांस से रिएक्ट कर रही है, इस वजह से IgE लेवल बढ़ा हुआ है। तो जिनका भी IgE लेवल बढ़ा हुआ है उनका IgE लेवल नॉर्मल हो जाएगा और आप बेहतर लाइफ जी सकते हैं। तो घबराने की बिल्कुल ज़रूरत नहीं। अब बस दवा अलग-अलग होगी क्योंकि हर एक पेशेंट में IgE लेवल बढ़ने का कारण अलग-अलग होता है, तो दवा भी अलग-अलग होगी। तो इस तरह से ये पटना के एम्प्लिकॉन डायग्नोस्टिक की रिपोर्ट से प्रूफ दिख-, देखा आपने। तो इसी तरीके के और बेहतरीन रिजल्ट पाने के लिए आप हमसे जुड़ जाइए और आपकी बीमारी का बेहतरीन रिजल्ट मिलेगा। तो आपने पूरा वीडियो देखा, अगर जानकारी समझ में आई तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें और दूसरों को भी शेयर करें ताकि बीमारी से निजात मिलने में हम लोग एक दूसरे की हेल्प कर सकें। तो आपने पूरा वीडियो देखा, थैंक यू।